Hello everyone, welcome back to our channel. This is Shivangi here. आज के video में हम जन्माष्टमी आने वाली है, जैसा कि हम जानते हैं, तो हम अपने भगवान जी के लिए यहाँ पे pagdi बना रहे हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ी बड़ी pagdi बनाई है, आप अपने कान्हा जी के साइज़ के अकॉर्डिंग यहाँ पे सेम प्रोसेस में pagdi बना सकते हैं। चलिए बातें बाद में करेंगे, पहले video को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने थिन कार्डबोर्ड लिया है। थिन कार्डबोर्ड आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे। जब भी हम नए कपड़े या साड़ी वगैरह लाते हैं तो जो उनका जो पैकेजिंग होती है, जो गत्ता होता है, वही यहाँ पे यूज़ किया है, वो पतला होता है। ये जो मैंने कार्डबोर्ड का साइज़ लिया है वो आपको कैसे लेना है, तो अगर आपके जो कान्हा जी हैं जिनके लिए आप pagdi बना रहे हैं, तो उनके जो कान से दूसरे कान तक की चौड़ाई रहेगी वही इसकी लेंथ होगी, जो ये कार्डबोर्ड मैंने कटिंग की है। और जैसे मैंने इसमें साइड साइड में हल्का सा कर्व किया है, वैसे ही आपको कर्व करके कटिंग कर लेनी है। और जो बकरम आता है, बकरम पे मैं इस तरह ग्लू लगा करके उसको स्टिक कर लूँगी। स्टिक कर लेने के बाद फिर जैसे मेरी कार्डबोर्ड की कटिंग थी वैसे ही मैं इसकी बकरम की भी सेम टू सेम वैसे ही कटिंग कर लूँगी। इनकी जो साइड की एज है उसको हम ग्लू की हेल्प से आपस में स्टिक कर लेंगे और जो ये सर्कल बनकर आए उसको भी हम कार्डबोर्ड से कवर कर लेंगे ग्लू की हेल्प से। और मैं यहाँ पे pagdi को जो है येलो और रेड के कॉम्बिनेशन में रखने वाली हूँ। मैंने सोचा था कि यहाँ पे येलो और रेड रिबन का यूज़ करूँगी, मगर जो येलो रिबन है इतना साइन नहीं कर रहा था। तो जो सिल्क का फैब्रिक होता है मैंने उसको pagdi पर लगाया है। जैसे मैंने यहाँ रिबन लगाया था वैसे ही मैंने यहाँ पर येलो फैब्रिक भी लगाया है। और मैंने इस पे आप यहाँ पर हार्ड ग्लू से भी स्टिक कर सकते हैं, मगर मैंने पूरी तरह से सिलाई की है जिससे ये और भी स्ट्रॉन्ग बने। और हम यहाँ पर कलगी बनाने के लिए फैब्रिक लेंगे, वही फैब्रिक जिससे मैंने pagdi पे कवर अप किया था। और यहाँ पे मैं इसमें थोड़ी छोटी छोटी सी चुन्नट डाल रही हूँ और इसके बीच में हम यहाँ पे बकरम भी कपड़ा लगाएंगे और ब्रश कर लेंगे अच्छी तरह से, जिससे हमारी जो यहाँ पे चुन्नट डाली है वो अच्छे से बने। और फिर मैं यहाँ पे इसको भी, आप यहाँ पे हार्ड ग्लू से भी स्टिक कर सकते हैं और यहाँ पे स्टिचिंग भी कर सकते हैं, वो आपकी इच्छा के अकॉर्डिंग है, जैसे भी आपको सही लगे अपनी सुविधा के अनुसार करें। और फिर मैं इसका इसका एक्स्ट्रा इन्हेंस करने के लिए मोती लगा रही हूँ, हाफ कट बीड्स। और मैंने यहाँ पे जो मेरी pagdi है वो simple लग रही थी तो मैं स्टोन से ऐसे छोटे छोटे से फ्लावर बना रही हूँ। आपकी जो कलगी होगी इसके अकॉर्डिंग जितने भी उसका साइज़ रहेगा, अगर छोटी बना रहे हैं तो छोटे छोटे से फ्लावर बनाइएगा, बड़े बना रहे हैं तो थोड़े बड़े बड़े फ्लावर बनाइएगा। और यहाँ पे मैंने टोटल फाइव बना लिए हैं और मैं अपनी जो कलगी है उसके ऊपर एक एक करके इसको स्टिक कर लूँगी। स्टिक कर लेने के बाद में इसमें मैं बीच में अभी सादा सादा सा लग रहा है तो थोड़े और भी हाफ कट बीड्स ऐड कर दूँगी। और फिर यहाँ पे जो हमारा बीच में जिसका मिडिल पॉइंट है, इस पे मैं, ये मेरे पास शादी के कार्ड से मैंने <laughs> निकाला था, वो भी मैं यहाँ में बीच में ऐड कर दूँगी। और भी यहाँ पे छोटे छोटे वाइट कलर के हाफ कट बीड लगा दूँगी। और हमारी जो pagdi है लगभग बन ही गई है, बस थोड़ा सा ही इसमें काम रह गया है, बस स्टोन ऐड करने हैं और हमारी ये pagdi पूरी तरह से बन जाएगी। अगर आपको मेरा ये video अच्छा लगा है तो like कीजिएगा, अगर channel पर नए आए हैं तो subscribe कर लीजिएगा। और हाँ, अगर आप मेरी video सबसे पहले देखना चाहते हैं तो बेल icon को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे कि जब भी मैं video अपलोड करूँ तो आप तक की मेरा video सबसे पहले आ सके। मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट video साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.